तो चलिए भाई शानदार तरीके से शुरू करेंगे। Raining cats and dogs, raining cats and dogs, आपका समय शुरू होता है, उड़ाएं। Raining cats and dogs, to rain extremely heavily, to quarrel like cats and dogs, to quarrel over trifles, argument. तो ये जैसे पिछले कुछ दिनों में विपरजॉय भाई साहब आए थे, तो उनकी वजह से कई सारे कोस्टल एरियाज और कई सारे एरियाज में भीषण बारिश हुई। तो परफेक्ट है आपके लिए ये कहना रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स मतलब बहुत तेज बारिश, ठीक है। तो आंसर हो जाता है A, A is the right answer. Let's see कितने लोगों ने जवाब दिया। 67% लोग जवाब दिए हैं, बहुत अच्छी बात है। लास्ट में देखेंगे कौन टॉपर रहा। सेक्रेड काउ, पवित्र गाय, सेक्रेड काउ पवित्र गाय, उड़ाएं भैया। A person or thing beyond criticism or questioning, unharmed and whole or healthy, to do something risky, pet animal. बताएं फटाफट से बताइए। सेक्रेड काउ, ठीक है, तो ऑप्शन के बेसिस पर सही जवाब क्या होता है? बिल्कुल सही answer, the right answer is a person or thing beyond criticism. अब पवित्र बोलते हैं ना, वो तो गऊ है, सुना होगा, बहुत कॉमनली लोग बोलते हैं वो तो गऊ है, और गऊ है तो भैया गऊ ही रहेगा। तो आंसर हो गया ए। 80% लोग सही होते हुए। सोनम, प्रतिभा, शिवाय, दीपशिखा, हैंडसम डेविल, सोनम, मेघा, जितेंद्र भैया, बहुत बढ़िया। रूल द रूस्ट बहुत अच्छा ईडियम है, मतलब बहुत यूज होता है एग्जाम में भी और बोलचाल में भी इसका काफी ज्यादा यूज है आजकल। Rule the roost, to run haphazardly, right, to be the real boss, to annoy someone, wake up, get out of bed. बताइए क्या आंसर हो सकता है? चलिए चलिए भाई, what can be the probable answer everyone, what can be the probable answer? बहुत बढ़िया, टाइम समाप्त हुआ। रूल द रूस्ट मतलब होता है to be the real boss, ठीक है, to be the real boss. ये साउथ की कोई मूवी का टाइटल लग रहा है ना, मैं बॉस नहीं हूं, रियल बॉस तो कोई और है, है? To be the real boss, the right answer is B only. चलिए भैया 83.94% लोग यहां पर सही होते हुए, हैंडसम डेविल, दीपशिखा, सोनम, रागिनी, रिया, सुयश, प्रीत का फैन, आरका, मनीषा, धनकर भैया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट पर आते हैं सॉफ्ट ऑप्शन, नेक्स्ट पर आते हैं सॉफ्ट ऑप्शन, फटाफट से देखेंगे। A possible course of action that does not require as much effort, है ना, एक कोई कोर्स ऑफ एक्शन जिसमें ज्यादा एफर्ट ना चाहिए। To voice one's thoughts plainly और bluntly, neat and clean, to reveal the secret.
बताइए। बहुत ही बढ़िया दर्शन जी, दर्शन भैया कहाँ हो आजकल? चलिए, तो सही जवाब होता है a possible course of action that does not require as much effort. ये बहुत सॉफ्ट ऑप्शन था, जैसे होता है ना कोई काम, ये तो भाई बहुत आसान था मेरे लिए, मैंने तुरंत निपटा दिया। तो आंसर के रूप में सही जवाब हुआ ए। ठीक है, 88.81% लोग सही होते हुए खुशी, जागृति, सोनम, दीपशिखा, सुयश, संतुष्टि, मनीषा, अतुल, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट पर आ जाते हैं। चलिए भैया, हैव किटन्स, हैव किटन्स, ठीक है, आंसर करेंगे सभी लोग बढ़िया से। To have a successful outcome, be worried, be carefree, to pat kittens. तुरंत बताएँ what can be the right answer everybody. Well done दोस्तों, बहुत अच्छे, वेरी वेल डन, शानदार तरीके से आंसर दे रहे हैं सभी लोग। That is absolutely great from everybody's end. चलिए भाई, टू हैव किटन्स का मतलब हो जाता है बी वरिड, बहुत ज्यादा चिंतित होना, बहुत ज्यादा चिंतित, चीजों को लेकर बहुत ज्यादा चिंतित। The right answer is B. ठीक है, तो देखें भाई कितने लोगों ने यहां पर जवाब दिया। तो 51% लोग सही हुए। आइए जरा लीडर बोर्ड देखें। तो Deepshikha is leading, handsome devil दूसरे पर, ज्यादा अंतर नहीं है। सुयश थर्ड पर है, मनीषा, अर्पिता, श्रेया, आरका, साहिल, अंकिता, शिफा, रीता, हर्ष, स्मृति, आकांक्षा यादव, बहुत बढ़िया। ठीक है, आगे आते हैं, वन वर्ड पर आ जाते हैं। तो भाई कुछ लोग चार, कुछ लोग पांच, पांच वाले लोग बधाई हो यार मेरी तरफ से। ठीक है, तो आगे बढ़े, नेक्स्ट पर आ जाते हैं। तो प्लीज थोड़ा फोकस कीजिएगा, वन वर्ड पर जो गलतियां अभी हुई उन्हें यहां पर हम रिकवर कर लेंगे, है ना, रिकवरी यहां पर लेकर चलेंगे। शुरू करें, चलिए, बोलो बांके बिहारी लाल की जय, एकदम स्पिरिट वाइज। चलिए चलिए चलिए, तो next question, disgusting and an unpleasant smell. एक डिस्गस्टिंग और अनप्लेजेंट स्मेल क्या कहेंगे? रस्टिक, सैवेज, रेंसिड, सैबोटेज। बताएं फटाफट से आंसर करेंगे मेरे सभी प्यारे साथी। Come on everyone, what is going to be the right answer? What is going to be the right answer in your opinion everybody? अच्छा, मैं कहूंगा यहां पर वन वर्ड है ये, this is a good one word exam based. कई सारे लोग इसमें गलती कर जाते हैं।
चलिए टाइम्स अप हो चुका है दोस्तों, फटाफट से देखेंगे। रस्टिक बोलते हैं असभ्य, सैवेज बोलते हैं रूड को, rancid is the right answer, sabotage मतलब डिस्ट्रॉय, पढ़ा है हमने, खात्मा करना, आंसर हुआ C, C is the right answer. ठीक है, 70% लोग यहां भी सही होते हुए, which is quite great. Next, a person rejected by और एक्सपेल्ड फ्रॉम सोसाइटी, एक व्यक्ति जिसे सोसाइटी से निष्कासित कर दिया गया है। ऑर्डिनेंस, आउटकास्ट, ओस्ट या फिर ओवरवेल्म, बताएं। ऑर्डिनेंस, आउटकास्ट, ओस्ट या फिर ओवरवेल्म। ओवरवेल्म मतलब किसी चीज का अव्वल दर्जा, अव्वल लेवल। तो सोसाइटी से देखिए दो शब्द हैं, ऑर्डिनेंस तो फैक्ट्री होती है, बताया था मैंने आपको, मिलिट्री हथियार वगैरह जहां बनते हैं। ओवरवेल्म मतलब एक्सट्रीम कोई चीज है, ठीक है। ओस्ट का मतलब भी रिमूव करना, ठीक है, सामान्यतः पोस्ट, जॉब से निकालना, है ना, एग्जाइल के सेंस में। सोसाइटी से अलग करना, रिजेक्ट किया गया, आउटकास्ट होता है, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है ये। बयासी प्रतिशत लोग सही हुए, अच्छी बात है। देखिए ओस्ट शब्द को भी लिख लें, ये वन वर्ड में आता है। अगर यहां होता है a person removed from the job तो ये आंसर होता, समझ गए। अगर रिमूव फ्रॉम जॉब होता तो ये आंसर होता, तो please keep in mind. Next, a song of praise, गुणगान वाला जो सॉन्ग है, है ना, जैसे कई सारे सॉन्ग्स होते हैं जिसमें किसी को प्रेज करते हैं, देश को प्रेज करते हैं, है ना, तो उसे क्या कहते हैं बताएं। पाइन, पैंडेमिक, पेनोरमा या फिर पेंट्री। फटाफट से आंसर देने की कोशिश करेंगे सभी विद्यार्थी। चलिए चलिए, absolutely great, absolutely great from everybody's end. Times up होता हुआ दोस्तों। So pandemic it's a kind of बीमारी, ये तो होगा नहीं। पेनोरमा एक शॉर्ट होता है, पूरा व्यू। पेंट्री खाने से संबंधित सुना है आपने, आंसर हुआ ए, एलिमिनेट किया, सही जवाब मिला। तेरह प्रतिशत लोग सही हुए। पेनोरमा कहां पढ़ लिए? डेविल तुम कह रहे हो पेंट्री है। अभिनय, मंथन, दीपशिखा, दीक्षित, वैष्णवी, बहुत अच्छे, कृति, जितेंद्र, है ना, तबिंदा, मनीषा, आशा, धनकर, अंजलि, बहुत बढ़िया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। A road side hotel for motorist, जो मोटर बाइक चलाने वाले लोग होते हैं ना उनके लिए, ठीक है, जो रोड साइड होटल होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, फटाफट से बताएं। होटल, इन, मोटेल या फिर लॉज।
Come on everybody, तुरंत आंसर देने की कोशिश सभी लोग यहां पर करेंगे, which is absolutely great, that's absolutely great guys. ठीक है, तो होटल तो होगा नहीं क्योंकि वहां ऑलरेडी टर्म दिया है। इन बोले तो धर्मशाला, लॉज आप जानते हैं, रोड साइड जो होटल होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? मोटेल कहते हैं। ठीक है, ये शब्द जरूर ध्यान रखें एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू पर। The right option is C. Let's see. तो 70% लोग यहां पर सही हैं, जिसमें लक्ष्मी, निकिता, रागिनी, रिया, शिफा, मानसी, सुयश, मनीषा, शर्मिष्ठा, आईमोर, मयंक, दिव्या, गुरमीत, श्वेता। आगे बढ़ें, चलिए भाई। इंपोज समथिंग अनवेलकम ऑन, जिस चीज की चाह नहीं है किसी पर वो काम थोप देना। ठीक है, फटाफट से आंसर देंगे, फटाफट से आंसर देंगे सभी लोग। ठीक है, फटाफट से आंसर देंगे मेरे सभी साथी। जबरदस्ती किसी पर कोई चीज थोप देना जो वो चाहता नहीं है, इसका अर्थ ये है। इनिशिएट मतलब शुरू करना, इनिशिएट मतलब शुरू करना। Inflict is the right answer. Jovial मतलब खुश, जक्स्टापोज मतलब place next to, place next to something. ठीक है, एक के बाद एक रखना, पढ़ चुके हैं ये वर्ड, तो आंसर हुआ B, B is the right answer. आइए जरा देखें, सिर्फ 23% लोग सही हैं। बताओ ऐसे क्वेश्चन में गलती हो रही है, हैं जनाब? जनता जवाब चाहती है भैया। चलो भाई आगे बढ़ें।